राव खलखाट फोलेन की गनपती घाट पर हाथ से थमने का नाम नहीं ले रहा है शुक्रवार दोबहर 12 बजी घाट पर फिर एक दर्दनाख हाथ सा हो गया ब्रेक फेल ट्राले ने आगे चल रही यात्रियों से बारी बस को पीछे से जोड़दा टकर मारती घटना धामनों थाना शित्र की बताई ज़ा रही है पुलस भी मौके पर पहुची है आपके बता दे कि दोर की तरफ से आकर गनपती घाट पर उतर रहा ट्राले की ब्रेक फेल होने सी ट्राला अनियंत्रित होकर आगे चल रही बस को ट्राले ने पीछे से टकर मारती टकर लगते ही आगे चल रही दूसरे ट्राले में पीछे से जाखुसी वही ट्राले एवं बस के बीच में एक कार भी नीचे पूरी तरह से दब गई है तो भही हाथसे में एक बाइक सवार भी चापेट में आगया है बाइक पर पती पत्नी और दो बच्चे सवार थी उन्हें भी चूटाई है हाथसे में दस से अधिक लोग घाल हुए जिसमें अनिता उम्रे 33 वर्ष निवासी बढ़वी पाधूरी पती दीपक उम्रे 23 वर्ष निवासी घरगूर मुहित पिता दीपक उम्रे 5 वर्ष निवासी घरगूर दीपक पिता हजारिलाल उम्र 25 वर्ष चंतोष पिता केलाश उ निवासी उमर बन रमीश पिता सत्यनारण उम्र सत्तर वर्ष निवासी इंदौर वही एक मृतक शामल है सभी घालों को टोल एंबुलेस की मदद सी उपचार के लिए धामनोद अस्पताल भीचा है माके पर धामनोद धाना प्रभारी समीर पाटदार एवं काकरदा चौकी प हुआ है और बस में आग लगई है अतकाल हम हमारे पुलिस बल के साथ यहां पहुचे चूकि एनेच आई की टीम पहले से यहां कारे रहती वह अन्य जो नागरी लोग है वह भी सयोग के लिए आगे थे काकरदा चौकी की भी पुलिस आ चुकी थी और इसमें गड़ना इसक हुआ एक चोटे वान वाले ड्राइवर की कैज्वल्टी हुई है उसको ततकल हमने अंबुलांस के बाद यहं से हमने ततकल हस्मिलांस पहुचाया है ग्यारा लोगों का उचार चल रहा है और खेरियत है कि हां समीर पार्टीदार ठाना दाम लोद का कहां से जा रहे थे साथ मोटर सेकल पर कुन-कुन था लेडिस तो दू बच्चे से नहीं हो एक्स चार जाने थे हैं क्या करते हो आप किन्नरी कौन सी बस पर चलते हो खंडेल वा अच्छा कहां से कहां जा रहे थी बस कुक्षी इंदोर कहां पर हुआ एक्सिडेंट आपकी गाड़ी का ये निप बस में था सावार ये दुरगटना केसे होई दुरगटना ये अपना घ्रक लेक लेक बस के नीचे पूरी कार को घुषण लेकर अच्छा आगे भी हमारे ट्रक था वह बस भी दोनों तरफ से अंदाज में कित्ते लोग घाल हुए अब दस कंदरी अबार में पास आठ दस पंदर लोग तो होगा आपका पूरा नाम पर अब कहां से कहां जा रहे था है मैं इंडोर से कुछ आप